हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल ओम केंप्यूटर एंड टेकनिकल इंस्टिट्यूट में जैसा कि पिछली वीडियो में हम आपको बताये थे कि आपके केंप्यूटर में जो टंप्रेरी फाइल होती हैं उन्हें आप किस तरीके से खोशते हैं और डिलीट करते हैं आज हम आपको उताएंगे कि आपके डिक्ष्टाप आइकन जो होते हैं उन्हें आप कितने तरीके से देख सकते हैं तो आप अपने स्क्रीन पे माउस से राइट की कायूच करेंगे right key कायूच करते ही आपके screen पे यहां एक view का option दिखेगा आप इस पे जब arrow की ले जाएंगे तो यहां एक option मिलेगा large icon इस पे जब आप mouse से click करेंगे तो आप देखेंगे icon की size आपके screen पे बड़ी हो चुकी है इसके बाद इसमें दूसरा option आपको दिखाई दिया है medium icon और छोटी हो जाएगी तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करना ना बूलिएगा मिलते हैं next वीडियो में और वधिक जानकारियों के साथ